आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu gallery ke photo se pdf kaise banaye. दोस्तों, अगर आपके भी gallery में कुछ डॉक्यूमेंट है, कुछ फ़ोटो है और आप चाहते हैं अपने gallery के फ़ोटो का pdf बनाना, लेकिन अगर आपको पता नहीं है gallery के photo se pdf kaise बनाया जाता है, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं कैसे आप अपने gallery के कोई भी photo se pdf file को बना सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। बस एक मिनट का काम है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अगर आप भी अपने gallery के photo se pdf file को बनाना चाहते हैं तो आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर और यहाँ पे एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो यहाँ पे जैसे आप फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे जैसे आप होम पेज पे आ जाते हैं, अब जो यहाँ पे आपको एक स्कैन pdf नाम का जो ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं, आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। और यहाँ पे आने के बाद आप जो है डायरेक्ट फ़ोटो खींच करके pdf file बना सकते हैं। लेकिन अगर आपको gallery के photo se pdf बनाना है तो यहाँ पे gallery का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, आपका gallery खुल जाएगा और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप अपना फाइल फोल्डर भी जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा फाइल फोल्डर के अंदर आपका फ़ोटो है। यहाँ पे डायरेक्ट हम यहीं से कोई भी जो है दो तीन फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसको भी मुझे pdf बनाना है। मैंने यहाँ पे तीन फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया। अब जो आपको सिंपली इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, उसका जो है आपको यहाँ पे प्रोसेस वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन जो है आ जाएगा। आप जो है कितना फ़ोटो को सेलेक्ट करके pdf बनाना चाहते हैं, आप यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको क्रॉप नहीं करना है तो डायरेक्ट आप यहाँ पे नो क्रॉप पर क्लिक कर दीजिए, पूरा का पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। उसका जो आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसी प्रकार से दूसरा फोटो को भी आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। और इसी प्रकार से आपको तीसरा फोटो को भी सेलेक्ट करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे जो है सभी फोटो को ले लेते हैं, उसका जो है यहाँ पे कलर का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप अपना डॉक्यूमेंट को क्लीन और साफ कर सकते हैं, जिससे आपका pdf बने तो थोड़ा जो है अच्छा लगे देखने में। सिंपली हम यहाँ पे जो है मैजिक वन कलर ही रहने देते हैं, जो कि मुझे अच्छा लग रहा है। उसका जो आपको यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आप चाहते हैं जैसा आपका फोटो है ओरिजिनल फोटो का pdf बनाना, तो यहाँ पे आप ओरिजिनल कर दीजिएगा तो ओरिजिनल हो जाएगा। फिलहाल हम यहाँ पे जो है डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, कुछ इस प्रकार से जो है आपके सामने pdf बन के रेडी हो जाएगा। अब जो आपको इसको डाउनलोड करना है, जो है अपने फ़ोन के अंदर लाना है, तो ऊपर के साइड में जो आपको डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे डाउनलोड एस pdf वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, आपके फाइल मैनेजर के अंदर जो है आपका pdf जो है वो डाउनलोड हो चुका है।
चलिए मैं आपको एक बार खोल के दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे मैंने फाइल मैनेजर को ओपन कर लिया। यहाँ पे ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो है pdf यहाँ पे मैंने जो बनाया है अभी वो बन के यहाँ पे रेडी हो गया। मैं यहाँ पे pdf को ओपन करता हूँ और यहाँ पे फिर से हम परमिशन को अलाउ कर देते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो तीन फोटो का pdf file बनाया है वो हमारे जो है फाइल मैनेजर के अंदर यहाँ पे सेव हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमारा pdf बन के रेडी हो गया। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।